नमस्कार मित्रों मैं आपका अपना आपका अजीज आपका कमल नंदलार और मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ पंजाब के सिरी के नहीं यूट्यूब चैनल कुंडली टीवी का खाश शो आपका राश शिफल इस शो के जरीए हर रोज मैं आपको आपके भवेशे से चुड़ी सटीक जानकरी देने की कोशिश करता हूँ आज किसकी किस्मत का सितारा चमकेगा आज क्या है आपका लखी नंबर क्या है आपका लखी कलर आज आज किसका तिन बन जाएगा सुहाना और किसकी बात होगी पकी और भी बहुत कुछ है आज वाईए चलते हैं और शुरू करते हैं सिलसला राशिपल का और सबसे पहले बात करेंगे मेश राशी मेश राशी यानि कि एरिस आज एरियन्स अपनी वानी की मधुरता से आप सब का मन महू लेंगे मन मुहक मोहन बन जाएंगे आप आज आप में एक नया कॉन्फिडेंस डफलफ होने वाला है जिससे आप रास्ते में आने वाली हर प्रॉब्लम का बखुवी सामना कर पाएंगे और उन पर जीत भी हासिल कर पाएंगे आज आप क्रियेटिव आइडिया से परिपून रहेंगे और पूरे दिन अपने विवे का प्रदर्शन करते रहेंगे आज आप कोई प्रॉपर्टी खरीदने जा रहे हैं तो समय आपके लिए जस परफेक्ट है आज के लिए आपका लखी कलर है ग्रीन और लखी नंबर है फोर आप बात करेंगे दूसरी राशी वरिश्यानी की टॉरस की टॉरंस आज सोशलाइज करने के दिलिए दिन परफेक्ट है इसलिए आज भाग दोड़ भी करनी पड़ सकती है पर निराश बिल्कुल भी नहीं इससे आपको प्रॉफिट ही प्रॉफिट होने वाला है आज आप जिम्यदारियों का बोज आपको सेहना पड़ सकता है लेकिन गवराई ये बिल्कुल भी नहीं आपको भविश्य में लाव ही लाव मिलेगा आज आपका एनरजी लेविल उचा ही उठा रहेगा इतना काम होने के बाव जो भी आज आपके सारे काम पूरे होंगे और पर्फेक्टली पूरे होंगे आज के लिए आपका लखी कलर है पिंक और लखी नमबर है वन बात करेंगे तीसरी राशी मिथुन राशी यानि की जमनाए की मिथुन राशी वालों आज आपके लिए दिन बहुत लखी साबित होगा आज का दिन मिथुन राशी के स्टूड़न्स के लिए किस्मत का पिटारा खुलने वाला दिन है आज उन्हें पढ़ाई में स्पेशल फल मिल सकता है आज जरुवत की चीजों पर मतलब से ज़्यादा खर्चा भी हो सकता है थोड़ा साफधान रहने की जरुवत है आपको परिवार की आर्थिक इस्तिती ठीक रह सकती है जिससे आप रिलाक्स फिल कर सकते हैं आज आप बड़ों का आशिरवाद लेकर घड़ से बाहर निकलें 100% सक्सेस आपके साथ होगी आज के लिए आपका लखी कलर है ग्रे और लखी नंबर है पाइफ बात करेंगे करकराशी की चौथी राशी कैंसर की आज आपका दिन समान ने रह सकता है आज जितनी महनत करेंगे बस उतना ही फल आपको मिल पाएगा इसलिए महनत बढ़ा दें अपनी हैल्थ का ध्यान ज़रूर रखें ये बहतर होगा बाहर खाने पीने से फोड़ा बचें बच्चों को मीठा किला कर ही आज आज आप घर से बाहर मिकलें बस फिर क्या है फाइदा ही फाइदा होगा आज आज के लिए आपका लखी कलर है पीच और लखी नमबर है फोर बात करेंगे पांच्वी राशी सिंख राशी की यानि कि लियंस की लियो आज आज आप किसी अंजान व्यक्ति से मिल सकते हैं और मिलते ही उसकी परेशानी का हल भी निकाल देंगे आज आपकी मेहनत रंग जरूर लाएगी जीवन साथी की उन्नती लगातार बनी हुई है आज आपका उधार दिया हुआ पैसा भी वापिस मिल सकता है आज के लिए आपका लखी कलर है यलो और लखी नमबर है एट आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं छटी राशी की कन्या यानि की वर्गो की आज वर्गो आपको अचानक कहीं से धन मिलने के योग हैं लक्ष्मी जी महरवान हैं आज आप पर आपको कोई गिफ्ट मिल सकता है घर में चल रहे शादी की समस्या का आज हल भी हो सकता है इस राशी की लेडीज जो हैं आज के दिन लाज साड़ी पहन कर घर से बाहर निकलें बस फाइदा ही फाइदा होगा ये ग्रह लक्ष्मी ही है आज अगर कोई एग्रीमेंट साइन करने जा रहे हैं तो थोड़ा द्यान जरूर रखें कि पूरी बहां की शिर्ट फूल स्लीज शिर्ट पहन कर ही बहार जाएं आज के लिए आपका लखी कलर है पूर्पल और लखी नंबर है सिवन बात करेंगे साथ विराशी तुला की यानि कि लिब्रा सो लिब्रेंस हेल्थ आज आपको थोड़ा परेशान कर सकती है जो कॉंट्राक्टर्ज हैं उन्हें आज कॉंट्राक्ट मिल सकते हैं आज आपके बिजनस में तेजी आ सकती है खर्चे बढ़ेंगे लेकिन फैनेशल कंडिशन मजबूत रहेगी डोबा हुआ पैसा भी वापिस मिलने की उमीद है स्टूडिंस के लिए आज दिन बहुत अच्छा है आज के लिए आपका लखी कलर है पिंक और लखी नंबर है नाइंग बात करेंगे आठ विराशी व्रिश्चिक की यानि की स्कॉर्फियो स्कॉर्पियन्स प्लेयर्ज हैं जो खिलाडी हैं उन्हें खेलकूद में सफलता हासिल हो सकती है आज किसी महिला दोस्त से आपको मदद मिल सकती है आज आपके नए दोस्त बन सकते हैं जमीन या मकान खरीडने के भी आज बहुत सुन्दर योग बन रहे हैं विदेश में नौकरी की बात भी ही चल सकती है इस समय आपको कोई मुनाफे का सौदा भी हो सकता है आज आपका दिन आपके लव मेट के साथ बहुत परफेक्ट रहने जा रहा है दिनका लाब उठाएं आज के लिए आपका लखी कलर है स्काई ब्लू और लखी नंबर है सिक्स बात करेंगे नवी राशी की धनू राशी की यानि की सेचिटेरियन्स सु सेचिटेरियस आज के लिए आपका दिन आपके परिवार के लिए भी काफी अच्छा सावित हो सकता है भाई बहनों के साथ किया गया काम सकसेस ही सकसेस देगा आपको आज आप अपने फ्यूचर के बारे में प्लानिंग भी बना सकते हैं आज आपकी भगवान में गहराई से आस्था भी बढ़ सकती है इससे आपका मन शान रहेगा आज आप किसी व्रद्द महिला यानि अपनी मा का अपनी दादी का अपनी नानी का आशिरवाद लेंगे तो आपको हर काम में सकसेस ही सकसेस मिले दिए आज के लिए आपका लखी कलर है ब्लाक और लखी नंबर है सविट अब बात करेंगे दस्वी राशी मकर की यानि की खेप्रिखौन आज आपका समाज में रुतबह बढ़ेगा आपके लिए विदेश से एक खास मैसिज भी आ सकता है आपके बच्चे की सेहत पर आपको थोड़ा ध्यान देने की खास जरूरत है दोस्तों से आपको मौरल सपोर्ट भी मिल सकता है स्टूडिंट्स को करियर के लिए मेहनत करने की जरूरत है अपनी मेहनत फ्यूचर में काम आईगी आज के लिए आपका लखी कलर है रेड और लखी नमबर है वन बात करेंगे अक्वाइरियस यानि की कुम्भराशी की कुम्भराशी वालों जो नौकरी की तलाश में हैं आज उनको जौब के आफर मिल सकते हैं जिससे आपके मन में खुशी ही खुशी रहेगी जो लोग शेक्षा के शेत्र से चुड़े हैं उनके लिए दिन बहुत अच्छा है आज आप अपने गुस्से पर थोड़ सा कंट्रोल जरूर रखें नहीं तो बात बिगड सकती है और जिससे आपके काम भी बिगड सकते हैं गाय को घी की रोटी खिलाने से घर की सारी परेशानी सारी टेंशन कतम हो सकती है जैगो मिया आज के लिए अपना लखी कलर है वाइट और लखी नमबर है टूग बात करेंगे बारवी राशी मीन राशी की यानि की पाइसिस की आज आप किसी से जगडा बिलकुल ना करें यह आपके लिए नुकसान दायक साबित हो सकता है आज आपके पास किसी भी काम को करने की बावर और अथारटी रहेगी आज आपके आसपास के लोग आपके एक्सपिरिंस का पूरा का पूरा पूरा प्रॉफिट उठा पाएंगे आज आपकी राए लोगों को उनके काम में सकस्स दिला सकती है आपके घर में सोह और शांती का निवास रहेगा किसी भी धर्मिस्थल में मंदिर में दही और दूद का दान करने से घर में सारी खुशाहली रहेगी आज के लिए आपका लखी कलर है गोल्डन और लखी नमबर है फाइफ तो मित्रों आज के लिए बस इतना ही कल फिर आपसे मुलाकात होगी आपका भविश्य बताने के लिए आपकी राशी का भविश्य बताने के लिए तब तक कमल नंदलाल को देजे अजाज़त आपका दिन शुब हो मंगल मैं हो साथ ही एक खास बात और अगर आपको कुछ समस्या है कोई ऐसे परेशानी है जिसका हल आपको नहीं मिल भा रहा है तो आप जो वीडियो देख रहे हैं उसके नीचे जो कमेंट बॉक्स है उसमें अपनी डेट अबर्ट, टाइम अबर्ट और प्लेस बर्थ ये लिख करके अपनी परेशानी लिख दीजे और साथ ही अपना फोन नंबर लिखना बिलकुल भी न भूलें मैं आपको सीवे संपर करूँगा और सबसे जरूरी बात हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब और शेयर करना बिलकुल भी न भूलें नमस्कार